दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि Chitfund कंपनी के मामले इस वक्त लॉकडाउन के कारण बंद हैं और स्थगित हैं, लेकिन दोस्तों फिर भी अच्छी खबर हमारे पास आ रही है। रायपुर के पुलिस कप्तान अजय यादव ने एक मीटिंग की और उस मीटिंग में लॉकडाउन के बाद Chitfund कंपनियों के पुराने मामलों को देखा जाएगा। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि प्रशासनिक कार्रवाइयों के चलते Chitfund कंपनियों के बहुत से पीड़ित निवेशकों का उनका पैसा वापस दिया गया, लेकिन दोस्तों इस वक्त जो है यहाँ पर जो हमारे पास एक अपडेट निकल कर आई है वो अपडेट लॉकडाउन के अंदर है और उन Chitfund कंपनियों के ऊपर कार्रवाई करने की एक यहाँ पर मुहिम तैयार की गई है। तो दोस्तों पूरी अपडेट क्या है ये सुनाने से पहले आपसे हमारा अनुरोध है कि चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल सके कि लॉकडाउन के बीच Chitfund कंपनियों के लिए क्या नई रूपरेखा तैयार की गई है। तो दोस्तों लॉकडाउन में गुंडा और बदमाशों पर रखे नज़र, सख्ती से करें कार्रवाई, रायपुर पुलिस कप्तान अजय यादव। जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट 23 मई 2021 की। नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी न्यूज़ टीवी। जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी Chitfund कंपनी के न्यूज़ अक्सर आपके लिए लेकर आते हैं। दोस्तों लॉकडाउन में भी आपके लिए एक छोटी मोटी खबर लेकर आए हैं, उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। बड़ी खबर रायपुर से है। कोरोना महामारी के बीच शहर में अपराध और शिकायतों को ध्यान में रखते हुए पुलिस कप्तान अजय कुमार यादव ने रायपुर जिले के सभी राजपत्रित अधिकारियों को थाना व चौकी प्रभारियों की बैठक ली। बैठक में एसएसपी ने जिला प्रशासन द्वारा कोरोना महामारी के संबंध में जारी नई दिशा निर्देश का सख्ती से पालन करने का आदेश दिया। उन्होंने पुलिसकर्मियों को ड्यूटी के दौरान कोरोना संक्रमण से बचने की सलाह दी। इसके साथ ही नशा तस्कर, गुंडा बदमाशों और सख्ती से कार्रवाई करने को कहा। आगे अपडेट है कि एसएसपी अजय यादव ने थाना प्रभारी से लंबित अपराधों, शिकायतों और त्वरित निवारण करने के साथ ही Chitfund कंपनियों के पुराने मामलों की भी जांच करने को कहा। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन खुलने के आपराधिक गतिविधियों और सक्रिय हो जाती हैं, ऐसे में आपराधिक तत्व और चिन्हित कर उन पर लगाम कसे ताकि अपराधों को घटित होने से पहले रोका जा सके। गुंडा निगरानी, बदमाशों तथा धारदार हथियारों रखकर घूमने वालों पर नजर रखने के निर्देश दिए। रात्रि गश्त और मुस्तैदी पूर्वक करने तथा गश्त के दौरान चोरी और नकबबाजी की घटना घटित न हो, इस बात को विशेष ध्यान में रखा गया। तो दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट अपडेट। अपडेट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।